दोस्तों, पुलिस लाइन के परेड ग्राउंड में बलिया महोत्सव का आयोजन होने जा रहा है। ये आयोजन एक, दो, तीन नवंबर तक चलेगा। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए जिला प्रशासन ने एक आवश्यक बैठक की है। इस बैठक में आपने देखा कि जिला अधिकारी, पुलिस अधीक्षक, अपर पुलिस अधीक्षक, अपर जिला अधिकारी सहित जिला विद्यालय निरीक्षक और भी विभागों के अधिकारी मौजूद हैं। बैठक चल रही है और ये सामने स्टेज बन रहा है, जिस स्टेज पर हिंदुस्तान के माने जाने गायक कैलाश खेर आएंगे, उनके लिए मंच तैयार हो रहा है। और ये एक नवंबर की बात हो गई। दो नवंबर को आजमगढ़ के लोकप्रिय सांसद दिनेश लाल यादव निरहुआ रहेंगे और तीन तारीख को गोरखपुर के सांसद रवि किशन रहेंगे। और इस कार्यक्रम में आज जो, जो बाहर से टेंट वेंट देख रहे हैं, उसकी तैयारी बड़े तगड़े तरीके से चल रही है, बड़े मेहनत से और बहुत तेज़ी से चल रही है। और ट्रकों से सामान यहाँ लखनऊ से आ रहा है, यहाँ ट्रकों के सामान यहाँ लग रहे हैं। ग्रीन रूम भी उधर देख रहे हैं आप, और मंच के सामने डी एरिया देख रहे हैं जहाँ पब्लिक नहीं रहेगी। यहाँ वो सुरक्षा की दृष्टि से ये अलग की एक व्यवस्था है, यहाँ आम पब्लिक नहीं रहेगी। और इस सड़क से देख सकते हैं कुंवर सिंह चौराहा से लेके एसपी कार्यालय के तिराहा तक सड़क के किनारे जो टेंट लग रहा है, ये स्टॉल लगेंगे, जहां उत्तर प्रदेश सरकार और भारत सरकार की कल्याणकारी योजनाएं जो बलिया में चल रही है उसका और डिस्प्ले और उसका प्रदर्शनी लगेगा, जहां आप देख सकेंगे। तो मैं एक बार फिर आपसे जानकारी देना चाहता हूं कि 2001 में बलिया महोत्सव का आयोजन उस वक्त हुआ जब उस समय मंत्री थे राजधारी सिंह, वन मंत्री थे, और उस समय जिला अधिकारी थे राजेश कुमार सिंह, जिनके प्रयास से ये कार्यक्रम उस वक्त शुरू हुआ। और जब वो कार्यक्रम की आगाज हुई उस समय नगर विकास मंत्री लालजी टंडन थे, उस उन्होंने उस कार्यक्रम की शुरुआत की थी। तो अब 22 साल बाद फिर एक बार इसी जगह पे, अब 2023 में इसी जगह पर बलिया महोत्सव का आयोजन होने जा रहा है। बात करें तो 22 साल बाद बलिया महोत्सव का आयोजन पुलिस लाइन के परेड ग्राउंड में हो रहा है। आ, वैसे बलिया स्थापना दिवस है एक नवंबर अठारह में बलिया जनपद का स्थापना हुआ और एक सौ चौवालीसवां वर्ष बलिया जनपद में मनाया जा रहा है, जिसको लेकर बलिया महोत्सव का आयोजन हो रहा है, जिसमें हजारों लोग की बैठने की उत्तम व्यवस्था की गई है। कलाकारों के लिए और दूर दराज से आए लोगों के लिए, सारे लोगों के लिए यहाँ व्यवस्था है। और इस व्यवस्था का जायजा स्वयं जिला अधिकारी रविंद्र कुमार ले रहे हैं। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक लेते हैं, जुड़े रहें Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।